साथियों नमस्कार, मैं राम प्रताप सिंह कुशवाहा, हमारे चैनल Gyan And knowledge की शाखा नर्सरी पाठशाला में आपका स्वागत है और अभिनंदन है। आज भारतीय सनातन व्यवस्था में जो त्योहारों की परंपरा है उसमें आज बहुत ही पावन त्यौहार है। आज देवउठानी एकादशी, मतलब जो एकादशी हैं उनमें ये बहुत ही श्रेष्ठ मानी जाती है कि इस दिन भगवान नारायण मतलब विष्णु, राम जी कहिए या कृष्ण जी कहिए, ये चार महीने अपना बारिश के उसमें शयन करने के बाद ऐसा माना जाता है, मान्यता है, विश्वास है। और अब जो है शुभ कार्यों का श्री गणेश आज से होता है, मतलब सो के उठ गए, एक तरह से ये है। तो इसका मतलब अब मौसम का परिवर्तन हो रहा है। सत्य बात तो ये है, वैज्ञानिक दृष्टिकोण से त्योहारों को अगर आप समझेंगे तो आप इनकी श्रेष्ठता को बहुत अच्छी तरह से समझ जाएँगे। तो इसको प्रति उत्पन्ना एकादशी भी कहते हैं, मतलब देखिए कितना अच्छा नाम है, प्रति उत्पन्ना एकादशी। तो चलिए आज इसी पे वार्ता होगी और आज के दिन कुछ नया कार्य भी किया जाता है। तो देखिए भाई, हमारा ये छोटा सा खेत तैयार हो गया है, ये आप देख लें, ये बहुत अच्छी तरह से इसे मेहनत करके तैयार किया गया है। ये रूफ गार्डन का है ये छोटा सा खेत। और ये देखिए आज इसमें पालक हम बोएंगे। कोई भी आप किसी भी नर्सरी से आप ले लीजिए पालक का बीज और फिर नया लीजिए, जिससे उसमें मतलब जो बीज उगने की प्रक्रिया है वो बहुत अच्छी हो सके और आपको पूरी मेहनत का फल मिल सके। नहीं तो अक्सर नर्सरी वाले होशियारी ये करते हैं कि पुराने साल का बीज रखा हुआ आपको दे देते हैं और फिर वो उगता नहीं है। तो चलिए भाई, और देखिए पालक आज बोई जाएगी आपके सामने। खेत पूरी तरह से तैयार है। जिस तरह से आप गेहूं, आलू और मटर के लिए खेत तैयार करते हैं, उसी तरह से ये खेत तैयार हो गया है। पर्याप्त नमी है इसमें, अच्छी जुताई हो गई है, गुड़ाई हो गई है और अब इसमें अच्छी खाद भी डालना है। देखिए दुनिया की सर्वोपरि खाद तो काऊ डंक है, गाय का गोबर अगर मिल जाए, वो भी छः महीने पुराना और कंपोस्ट के साथ, तब तो वो दुर्लभ चीज़ है। लेकिन अब शहरों में मिलना तो बड़ा मुश्किल है, तो उसका विकल्प ढूंढते हैं। कई बहुत सारी मार्केट में खादें आ गई हैं। अब चूँकि हम तो ये कार्य अपने आ, मतलब गुणवत्ता के लिए करते हैं, इससे सीखने का भी प्रयास करते हैं, तो हमने उसी क्रम में ये देखिए ए डब्ल्यू पी एल की ये वैदिक एग्रो भूटा खाद को हमने आ, मतलब किया है, यूज़ किया है। ये जो for the for the growth and the development of plant है एंड इको एंड फ्रेंडली है और इसमें सारे मिनरल्स मिले हुए हैं। ये देखिए, ये फोर के जी का ये पैकेट होता है। ये एक एकड़ खेत के लिए है, चाहे आप गेहूँ में डालें, मटर में डालें, आलू में डालें, प्याज में डालें, किसी में भी आप डाल सकते हैं। और ये पूरी तरह से जैविक और ऑर्गेनिक है, इसमें किसी भी तरह की रसायन चीज़ें नहीं मिली हैं, केमिकल्स। तो आप जो आजकल आधुनिक समय में कैंसर और दुनिया भर के लीवर डैमेज की जो शिकायतें चल रही हैं, वो ये बीमारियाँ खेतों में उत्पन्न हो रही हैं और ये षड्यंत्र के तहत उत्पन्न कराई जा रही हैं। विदेशी षड्यंत्र है इसमें। पहले खाद ऐसी दूषित भेजो रसायन और केमिकल्स की, और इसके बाद जो है फिर उनकी दवाओं की मार्केटिंग करो। कितना अच्छा बाज़ार है, अरबों रुपए का बाज़ार का क्षेत्र भारत है, क्योंकि आबादी जनसंख्या तो दिनों दिन बढ़ ही रही है हम भारतीयों की, तो भाई उसमें तो कोई कमी आ ही नहीं रही है। इसीलिए विदेशियों की मार्केटिंग के नज़र में भी हमारा भारत विशेष रूप से है। देखिए, ये खाद रखी हुई है और इसी में हम ये पालक का बीज भी डाले दे रहे हैं। ये देखिए, लीजिए, दोनों को मिक्स कर दिया और अब दोनों को हम इसी में खेत में अब ये देखिए बोना चालू कर दिया। इसी के साथ खाद भी लग गई और हमारा बीज भी फैल गया। ये लीजिए, देखिए, अब इसकी अभी हम थोड़ा थोड़ा गुड़ाई कर देंगे और फिर आपको इसका अपडेट भी हम देंगे जब ये बहुत अच्छी इसकी फ्रूटिंग होगी, क्योंकि बीज हमारे वाटिका नर्सरी हम लखनऊ से लाए हैं, वहाँ देवेंद्र जी हमारे विशेषज्ञ हैं, वो हमको बीज नया देते हैं और बहुत अच्छी कंपनी का देते हैं। हम कंपनी का एडवर्टीज़ तो नहीं करेंगे, लेकिन ये देखिए, ये पैकेट है, ये आपके सामने खोला है और ये बीस रुपए का पैकेट आता है। वो थोड़ा बहुत हमको डिस्काउंट कर देते हैं क्योंकि हम उनके परमानेंट ग्राहक हैं। जब आप नर्सरी, किसी भी नर्सरी से, एक नर्सरी से आप सामान लाएंगे तो वो आपको डिस्काउंट करेगा, तो आप डिस्काउंट का भी फ़ायदा लीजिए। और मेन चीज़ यह है कि जब आप एक नर्सरी वाले से लाएंगे तो वो आपको कभी पुराना बीज नहीं देगा, नया बीज देगा आपको, क्योंकि वो जानता है कि ये हमारे ग्राहक परमानेंट हैं और ये खुश रहें, तो हमारे इधर से फिर ये बीज और प्राप्त कर, करेंगे, अगली भी ख़रीदारी करेंगे, पेड़ पौधों की करेंगे। अब ये देखिए, पालक का बीज बिल्कुल लग गया साहब। और इसी तरह से आप मेथी लगाइए, कोई भी चीज़ लगाइए, गोभी लगाइए, टमाटर लगाइए, सब में आप वैदिक एग्रो भोविटा का उपयोग करिए। ये देखिए, ये पैकेट पूरा अभी पैक है, ये वाला पैकेट हमने खोल दिया है और ये देखिए बिल्कुल एकदम अभी भाई ये कार्तिक माह है, ये ईश्वर ने कहा है कि मैं जो माह हैं उनमें मैं कार्तिक माह में स्वयं हूँ। ये गीता में कहा है भगवान श्री कृष्ण जी ने। इतना प्रिय है उनको ये माह। इसीलिए तो देखिए दिवाली आ, ये एकादशी और अभी जो है कार्तिक पूर्णमासी आएगी जिसमें गंगा जी में स्नान होंगे और ये सब बहुत ही वैज्ञानिक दृष्टिकोण है। इनका मतलब आप जलवायु परिवर्तन के साथ अपने शरीर का की स्थिति को भी चेंज करिए, ये है मेन चीज़। मतलब अब आप भाई सर्दी आ रही है तो सर्दी के लिए आप तैयार होइए, अभी से डुबकी उबकी लगाइए पानी में तो आपका शरीर उसके अनुसार बिल्कुल ताज़ा हो जाएगा, मतलब इम्यूनिटी आपको प्राप्त हो जाएगी। और परिवर्तन ये देखिए, ये बस क्योंकि ये हमने भाई बिल्कुल विशेष रूप से बनाई है अपनी रूफ के ऊपर, ये छत का एक आर्टिफिशियल ये बनाई है, तो ये देखिए इस तरह से आप भी लगाइए भाई। और भाई हमारे ए डब्ल्यू पी एल से जुड़िए, बहुत गुणकारी खाद है, चमत्कारी एकदम। और मैं आपको इसको परिणाम भी बताऊंगा। अब इसमें हल्का सा पानी और डाल दिया जाएगा बस। तो चलिए हमारे चैनल से अवश्य जुड़े रहिए और इसी तरह बहुत अच्छी जानकारी लीजिए। देखिए अभी हफ्ते भर का समय है, कोई भी पौधे को आपको ट्रांसफ़र करना हो इस गमले से उस गमले में नया पौधा लगाना हो तो बिल्कुल लगाइए। अब देखिए कार्तिक मास में कितना ए, मतलब करोड़ों रुपया, अरबों रुपया अभी खर्च हो रहा है। क्रॉप ट्वेंटी सेवन, ट्वेंटी एट की मीटिंग होने जा रही, अरबों रुपए खर्च होगा। और हम भारतीय अरबों रुपए धीरे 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 इसी प्रकृति के ऊपर खर्च करते हैं और हमें दुनिया कोई दुनिया से कोई हमको वो नहीं मिलता, एक धन्यवाद तक नहीं मिलता। अब देखिए हम पीपल के पेड़ में कार्तिक माह में दीपक जलाएंगे, पानी डालेंगे, आंवले के पौधे की सेवा करेंगे और तुलसी जी की शादी करेंगे शालिग्राम जी से। हैं, कितने प्रकृति से पूरा समाज भरा पड़ा है। सदियों से हम लोग यही कार्य कर रहे हैं, दीपक जला रहे हैं। बताइए, दीपक जला के पीपल की ऑक्सीजन को पूरे वायुमंडल में फैलाते हैं। ये विज्ञान है, विज्ञान। हाँ तो भाई विज्ञान से जुड़िए। जिस तरह से विज्ञान में कोई परिवर्तन नहीं है, उसी तरह से प्रकृति, नेचर और पर्यावरण की एनवायरनमेंट में कोई परिवर्तन नहीं। जो सतयुग में एनवायरनमेंट था की आवश्यकता अच्छी थी, वही आज है। और अगर एनवायरनमेंट और क्लाइमेट अच्छा नहीं रहा तो जीना मनुष्य का और सृष्टि का बड़ा ही दुर्लभ हो जाएगा। और यही संघर्ष सबसे ज़्यादा मानव के सामने अब आने वाला है। तो चलो भाई, दुनिया कुछ भी करे, लेकिन हम भारतीय लोग अगर भाई आंवले का पेड़ पौधा न लगाया हो तो इस कार्तिक मास में लगा दीजिए और कल तुलसी का पौधा रोपित करिए आंगन में सभी लोग एक तरफ से।
और प्रकृति का संरक्षण करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए। अब इसी से समझ लीजिए कि आप एक छोटा मोटा प्रकृति और नेचर का कार्य हमारे चैनल से जुड़ने पे करना चालू कर देंगे। तो बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय हिंद।